ओदेखें आज की दूसरी बड़ी खबर भी बिहार से ही है बिहार में इंडिये का विजय अभियान एक बार फिर जारी है चुनाव जीतने के बाद आज विधानसमा स्पीकर के पत्पप भी इंडिये के उमिद्बार विजय सिनह ने बाजी मार ली है अलकि इस चुनाव पर भूब हंगामा हुआ जमकर हंगामा हुआ दिखाते हैं है अगार अगार विधान सभा में 50 साल से ज्यादा पुराना रिकॉर्ड तूट गया में बिधान सभा में करीब 51 साल बाद हुए स्पीकर पद के चनाव में बीजेपी के विधायक विजे सिणा विजय हो गए सीम नितीश कुमार के साथ साथ तेजिस्वी यादा व बिधान सभा के नई स्पीकर विजे सिना को अध्या की कुरसी तक ले गए विजे सिना ने कुर्सी पर बैठने से पहले दोनों हाथ जोड़ कर लोगों का अभिवादन किया इस दोरान पूरा सदन जैश्री राम के नारों से गूंज उठा स्पीकर के चनाव के प्रक्रिया के दोरान बिहार विधान सवा में जम कर हंगामा हुआ महा गड़बंदन के विजायकों ने चनाव की प्रक्रिया पर सवाल खड़े किये और प्रोटे मिस्पीकर जीतन राम मांजी से गुप्त मतदान की मांग भी की गई जिसे खारिश कर दिया गया महा गड़बंदन के विधायकों ने सदन में सीम नितीश कुमार की मोजूदगी पर भी सवाल उठाए और मतदान की दौरान उन्हें सदन से बाहर रखने की मांग को लेकर विपक्ष के विधायक सदन के वैल तक जा पहुँचे हंगामे की वज़ा से सदन की कारेवाही पांच मिनट तक के लिए इस्थगित भी कर दी गई काफी होहले के बाद आखिरकार बीजेपी के विज़े सिना ने चुनाओ में बाजी मार ली बीजेपी के विज़े सिना के खिलाब चुनाओ में महागडबंदन ने आरजेडी के अवग बिहारी चौधरी को उम्मीदवार बनाया था चुनाओ में एंडिये के विज़े सिना को 126 वोट मिले जबकि आवद बिहारी चौधरी को 114 विधायकों का समर्थन हासिल हुआ ABP News आपको रखे आगे